हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। देखिए आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट MCQs हम लोग डिस्कस करेंगे। और देखिए ये MCQs जो हैं आपके सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जीपैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट फार्मासिस्ट एग्जाम है, किसी भी स्टेट का आपका फार्मासिस्ट का एग्जाम है, तो ये MCQs काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आप लोगों के लिए। तो किसी फार्मा एग्जाम की प्रिपरेशन करें, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं। और देखिए ये जो हम MCQs डिस्कस कर रहे हैं, इसकी देखिए मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, बहुत से पार्ट्स मैंने इसके अपलोड कर दिए हैं। ओके, pharmacistexampreparation के नाम से प्लेलिस्ट है जो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाती है प्लेलिस्ट, बाकी आपको आई बटन में भी लिंक मिल जाता है। ओके, तो ये जो ये pharmacistexampreparation के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट है, इसमें पता है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसी भी आपका कोई भी फार्मा का एग्ज़ाम है, फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है, देखिए इसमें जो है प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है ना, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में जो आए हुए वही क्वेश्चंस हम इनमें इसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें से डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ओके, तो इसको आप लोग फॉलो कीजिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन है one micron is equal to, ठीक है, तो वन माइक्रोन जो होता है ये किसके इक्वल होता है ये बताना है। ऑप्शन देखिए one multiply ten is to minus three millimetre. देखिए आंसर आपको एम एम में बताना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, मिलीमीटर में। नेक्स्ट ऑप्शन है one multiply ten is to minus six M M millimetre, या one into ten is to minus nine millimetre, या one is to one into ten is to minus five millimetre. तो जो वन माइक्रोन होता है वो इक्वल होता है किसके, ऑप्शन आपका ही हो जाएगा one into ten is to minus three M M millimetre होता है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है which of the following is suitable water miscible suppository base. Suppository base के ऊपर क्वेश्चन है। सपोजिटरी बेस पहले तो आपको पता होना चाहिए जो, जो सपोजिटरी बेस होते हैं कितने टाइप के होते हैं। देखिए तीन टाइप के होते हैं। एक तो हमारे कौन से होते हैं, फैटी बेस होते हैं। ओके, एक तो क्या होते हैं, फैटी बेस होते हैं। दूसरे जो होते हैं वो होते हैं water soluble and water miscible suppository base. ठीक है, water soluble and water miscible suppository base होते हैं। ओके, और एक वो आपके होते हैं इमल्सीफाइंग बेस होते हैं। तीसरे क्या होते हैं, इमल्सीफाइंग बेस होती है। ठीक है, तो ये तीन टाइप के हमारे सपोजिटरी बेस होते हैं। ऑप्शन में आपसे पूछा वाटर मिसिबल सपोजिटरी बेस के बारे में। अभी ऑप्शन देखिए, Carbowax, polyethylene glycol, cocoa butter, kokum fat, mesopol. देखिए कार्बोवैक्स जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका जो आ, ये है वाटर मिसिबल में, तो आपका आंसर देखिए ऑप्शन जो है इसका ए हो जाएगा, कार्बोवैक्स पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल जो होते हैं ये वाटर सोल्यूबल या वाटर मिसिबल सपोजिटरी बेस में आते हैं। ओके, कोकोआ बटर जिसको क्या बोलते हैं, थियोब्रोमा ऑयल भी बोलते हैं। कोकोआ बटर को क्या बोलते हैं, थियोब्रोमा ऑयल भी बोलते हैं। तो ये किस में आता है, फैटी बेस में आते हैं। ध्यान रखना कोकोआ बटर वाला क्वेश्चन ना कई बार एग्जाम में आता है कि Theobroma oil is also known as, ठीक है। तो इसको कोकोआ बटर भी बोलते हैं, किसको, थियोब्रोमा ऑयल को। और ये किस में आता है, फैटी बेस में आता है। किस में आता है, फैटी बेस में, ओके। और ये मैसोपोल जो है ये किस में आता है, ये इमल्सीफाइंग बेस में आता है, ओके, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Physostigmine is a an option देखिए, देखिए फाइसोस्टिग्मिन कौन सी कैटेगरी की ड्रग है, सिंपल जो pharmacology का क्लासिफिकेशन है वहाँ से क्वेश्चन है। तो ऑप्शन देखिए sedative substance, cholinergic inhibitor, sympathetic drug या एनेस्थेटिक ड्रग। देखिए फाइसोस्टिग्मिन जो होता है कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर्स में आता है, मतलब जो एंटी कोलिनेस्ट्रेजेस जो होते हैं तो ये उसमें आता है। एंटी कोलिनेस्ट्रेज क्या करते हैं, जो कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम होता है, ठीक है, तो कोलिनेस्ट्रेज जो एंजाइम होता है कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम, उसको क्या करते हैं, इनिबिट करते हैं, जिससे क्या होता है कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम जो होता है एसिटाइलकोलिन जो होता है जो उसकी हाइड्रोलिसिस नहीं कराता, ठीक है, क्योंकि जो कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम क्या कराता है, एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस कराता है। तो अगर यही इनिबिट हो जाएगा तो क्या होगा, एसिटाइलकोलिन की हाइड्रोलिसिस नहीं होगी, उसका लेवल बढ़ जाएगा। तो जो ये कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर या एंटी कोलिनेस्ट्रेजेस होते हैं इनको इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनडायरेक्टली एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग भी बोलते हैं, ध्यान रखना है, okay. Indirectly acting cholinergic drug बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये क्या कराते हैं, एसिटाइलकोलिन का लेवल जो है बढ़ा रहे हैं, जो कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम को क्या करते हैं, इनिबिट करते हैं कोलिनेस्ट्रेज को, ओके, समझ आ गया। तो देखिए इसमें आपके फाइसोस्टिग्मिन, देखिए इसमें आपकी जो ड्रग्स कौन कौन सी आती है, कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर जो हैं, इसमें देखिए आपके एक तो होते हैं रिवर्सिबल होते हैं, एक होते हैं इरिवर्सिबल होते हैं, ठीक है। रिवर्सिबल जो होते हैं उसमें जैसे आपको ऑप्शन में फाइसोस्टिग्मिन दिया है, फाइसोस्टिग्मिन है, नियोस्टिग्मिन है, पायरिडोस्टिग्मिन होता है, ओके, एड्रोफोनियम होता है, रिवास्टिग्मिन, डोनीपीजिल, गैलेंटामिन, टैक्रिन, ये सब आपके रिवर्सिबल एंटीकोलिनेस्ट्रेज होते हैं। एक होता है इरिवर्सिबल, इरिवर्सिबल में जैसे आपका डिफ्लोज होता है, इकोथायोफेट होता है, पैराथियोन, मेलाथियोन, ये सब ड्रग्स आती हैं, ओके। तो आपका ये क्लियर हो गया आपको क्वेश्चन। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, Thiopental sodium is administered, option देखिए इंट्रामस्कुलरली, इंट्रावीनस, प्रीरेक्टिकली, सब क्यूटेनियस, ठीक है। देखिए थायोपेंटल होते हैं, एक मिथोहेक्सिटोन होता है, दोनों क्या होते हैं, इंट्रावीनस एनेस्थेटिक्स में आते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा option B intravenous, okay. Question देखिए आपका नेक्स्ट है, first pharmacy council was established in, option से है इसके twelfth July nineteen fifty, fourth March nineteen forty eight, next option है आपका सेवन्थ अगस्त 1968 या ट्वेल्थ मई 1957, ठीक है। तो जो आपका है first pharmacy council was established in, तो इसमें ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन और हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा fourth March 1940। Hydrogen peroxide is used as an option है anti bleaching agent, anti tumour agent, anti epileptic तो या एंटीसेप्टिक। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो होता है एच टू ओ टू, तो ये क्या होता है? एंटीसेप्टिक होता है। ओके, तो आपका आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी हो जाएगा एंटीसेप्टिक। क्वेश्चन नेक्स्ट है dicalcium phosphate is used as a option है polishing agent, soothing agent, glidant substance, precipitating substance. तो जो डाइकैल्शियम फॉस्फेट जो होता है ये होता है पॉलिशिंग एजेंट्स में आता है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है number of polypeptide chain present in haemoglobin is. देखिए हीमोग्लोबिन जो होता है इसके अंदर कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, तो ध्यान रखना आपने कितनी होती है, इसके अंदर चार पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, दो अल्फा होती है और दो बीटा होती है। कितनी होती है? चार पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। आंसर आप कर देंगे option A four. Okay, question next है which acid is precursor of prostaglandins. ठीक है, प्रोस्टाग्लैंडिन का प्रिकर्सर, प्रिकर्सर कौन सा एसिड है? ऑप्शन देखिए lactic acid, pyruvic acid, formic acid, arachidonic acid. ठीक है, तो आपका जो ये एराकिडोनिक एसिड होता है ये प्रिकर्सर होता है प्रोस्टाग्लैंडिन्स का। आंसर हो जाएगा आपका option D arachidonic acid. Next है diphtheria is caused by which group of bacteria. Option है कॉर्नीबैक्टीरियम, क्लोस्ट्रीडियम, क्लेमाइडिया, सुडोमोनास। डिप्थीरिया जो का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म आप लोग पढ़ते क्या पढ़ते हैं? कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी पढ़ते हैं। ऑप्शन जो है आपका ए राइट हो जाएगा, कॉर्नीबैक्टीरियम। ओके, क्वेश्चन है हमारा next neomycin administered by the route. देखिए नियोमाइसिन कौन से रूट से एडमिनिस्टर करते हैं? देखिए जो अब आप अमीनोग्लाइकोसाइड्स एंटीबायोटिक्स पढ़ते हैं उसको क्लासिफिकेशन जब आप देखते हैं तो उसमें एक तो सिस्टमिक अमीनोग्लाइकोसाइड्स होती है, एक टॉपिकल अमीनोग्लाइकोसाइड्स होती है। टॉपिकल अमीनोग्लाइकोसाइड्स में आपकी आती है कौन कौन सी? दो आती है, एक तो नियोमाइसिन आती है, एक फ्रामाइसिटीन आती है, है ना। तो वही आपके नियोमाइसिन पूछा है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, टॉपिकल रूट से एडमिनिस्टर करेंगे। आपका आंसर देख लीजिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपने देख ही लिए होंगे, आंसर आपका हो जाएगा topical. Okay, option D. Next है, अभी मैंने इसमें लिखा हुआ है सिस्टमिक अमीनो अमीनोग्लाइकोसाइड कौन से, तो टॉपिकल में कौन कौन सी आती है। ठीक है, टॉपिकल में मैंने आपको दो बताई है, कौन सी, नियोमाइसिन और फ्रामाइसिटीन। और जो सिस्टमिक होती है उसमें आपकी देख लीजिए streptomycin, gentamicin, kanamycin. Okay, streptomycin, gentamicin, kanamycin, tobramycin, amikacin, sisomicin, netilmicin. और जो टॉपिकल है उसमें कौन सी है, नियोमाइसिन और फ्रामाइसिटीन होती है। ओके, क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है ग्रीसियोफल्विन इज. तो ग्रीसियोफल्विन क्या है? देखिए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शंस में anti fungal, anti bacterial, antivirus या एंटी मलेरियल। तो ग्रीसियोफल्विन आपको पता है बिल्कुल सिंपल है, किसमें आता है? एंटी फंगल जो ड्रग्स होती है उसमें आपका ऑप्शन ए जो मतलब कि ग्रीसियोफल्विन आता है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, एंटी फंगल। ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और इसमें देखिए एंटी फंगल ड्रग का क्लासिफिकेशन एक बार मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इंक्लूड किया है, तो यहाँ से हम एक बार एंटी फंगल ड्रग का क्लासिफिकेशन रिवाइज कर लेते हैं। देखिए इस टाइप से अगर हम क्लासिफिकेशन को रिवाइज करते हैं तो हमारा क्लासिफिकेशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए जो एंटी फंगल ड्रग्स में एक तो आपकी एंटीबायोटिक्स आती है, एंटीबायोटिक्स जो होती है उसमें एक आपकी आती है पॉलीइन एंटीबायोटिक्स। पॉलीइन एंटीबायोटिक्स में आपकी कौन कौन सी आती है, एम्फोटेरेसिन बी, निस्टैटिन, हामाइसिन, नाटामाइसिन, जिसको पाइमेरिसिन भी बोलते हैं। ओके, ये तो हो गया आपकी जो है पॉलीइन एंटीबायोटिक। और एक इसमें आता है ग्रीसियोफल्विन, जो आपको ऑप्शंस में दिया था, ये आता है हेट्रोसाइक्लिक बेंजोफ्यूरान्स, जिसमें आपका ग्रीसोफल्विन आता है। फिर एंटी मेटाबोलाइट जिसमें आपका फ्लूसाइटोसिन आता है। ओके, और एक एजोल्स होते हैं, एजोल्स में इमिडाजोल्स आते हैं, ट्रायाजोल्स आते हैं। ओके, तो इमिडाजोल्स जो है, इमिडाजोल्स जो होते हैं इसमें टॉपिकल होते हैं, एक सिस्टमिक होते हैं। टॉपिकल में आपके क्लोट्रीमाजोल, इकोनाजोल, मिकोनाजोल, ऑक्सीकोनाजोल आता है। सिस्टमिक में आपका केटोकोनाजोल आता है। और जो ट्रायाजोल्स होते हैं सिस्टमिक होते हैं, इसमें हम आईवीएफ से याद रखते हैं, इट्राकोनाजोल, वोरिकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, ये क्या होती है, ट्रायाजोल्स होती है। ओके, इट्राकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, वोरिकोनाजोल। और जो एक कैटेगरी होती है allyl amine, okay, antifungal antifungal drug में कैटेगरी अलाइल अमीन, जिसमें आपका टर्बिनाफिन और नेफ्टिफिन आता है। एक एक होता है इकाइनोकैंडिन्स, जिसमें कैस्पोफंजिन आता है। और अदर टॉपिकल जो एजेंट्स होते हैं उसमें कौन कौन से आते हैं, उसमें tolnaftate, undecylenic acid, benzoic acid, quinidaclor, ciclopirox olamine, butenafine, sodium thiosulphate. Okay, sodium thiosulphate ये भी क्या है, एंटी फंगल है, टोलनाफ्टेट है। देखिए अलग से कई बार ना क्लासिफिकेशन में से क्वेश्चन निकाल, जैसे टोलनाफ्टेट का कई बार पूछ लेता है टोलनाफ्टेट क्या है, तो आपको ना थोड़ा सा क्लासिफिकेशन याद होता है तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। ओके, तो ये हमने एंटी फंगल ड्रग का थोड़ा सा क्लासिफिकेशन यहाँ पे रिवाइज करा। क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है broad spectrum anti fungal are options हैं imidazoles and triazoles, griseofulvin, fluoroquinolones, chloramphenicol. Okay, तो आपसे पूछा है ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी फंगल, तो एंटी फंगल में देखिए आपके ये इमिडाजोल्स एंड ट्रायाजोल्स आते हैं, जब यहाँ अभी हमने ऊपर क्लासिफिकेशन में अभी देखे हैं ना, तो ये जो इमिडाजोल्स और ट्रायाजोल्स होते हैं ये क्या होते हैं, broad spectrum anti fungal drug में आते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा imidazoles and triazoles. Okay, next है rifampin is contraindicated for the patients of, options हैं जॉन्डिस, हाइपरटेंशन, रीनल डिसफंक्शन या एड्स। ठीक है, देखिए रिफाम्पिसिन जो होती है ये क्या है, हेपेटाइटिस जो इसका एडवर्स इफेक्ट होता है, तो इस करके इसको क्या करते हैं, जॉन्डिस के पेशेंट्स में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, तो ऑप्शन जो है आपका ये हो जाएगा जॉन्डिस। ओके, क्वेश्चन है नेक्स्ट, और देखिए रिफाम्पिसिन के एडवर्स इफेक्ट में हेपेटाइटिस आता है, फ्लू सिम्टम्स आते हैं, और ये क्या होता है, क्या करा देती है, orange discolouration of urine, sweat and body fluids. Okay, question हमारा नेक्स्ट है मिथोट्रिक्सेट एक्टोन, ऑप्शंस देखिए D H F R dihydrofolate reductase, P A B A PABA, reverse transcriptase या डीएनए गायरेज। तो मिथोट्रिक्सेट जो होती है डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज इनहिबिटर होता है आपका मिथोट्रिक्सेट। ओके, जो एंटी कैंसर ड्रग पढ़ते हैं उसमें एक आपके आते हैं एंटी मेटाबोलाइट्स आते हैं, उसमें आपका फोलेट एंटागनिस्ट में आपका मिथोट्रिक्सेट आता है, जो क्या होता है डाईहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज हो एंजाइम को इनहिबिट कराती है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल हो गया आंसर हमारा, क्या हो गया option A, D H F R पे एक्ट करती है ये। ओके, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए इसमें लिखा हुआ मैंने जो एंटी कैंसर ड्रग में जो आपके एंटी मेटाबोलाइट्स की एक कैटेगरी होती है, एंटी मेटाबोलाइट्स में आपके जो फोलेट एंटागोनिस्ट होते हैं उसमें आपका मिथोट्रिक्सेट आता है, ठीक है। जो एंटी मेटाबोलाइट्स जो होते हैं उसमें आपके एक तो फोलेट एंटागोनिस्ट होते हैं जिसमें मिथोट्रिक्सेट आता है, एक प्यूरिन एंटागोनिस्ट होता है जिसमें कौन कौन सी ड्रग्स आती है, six mercaptopurine, six thioguanine, azathioprine, fludarabine आती है। और एक होता है पिरिमिडिन एंटागोनिस्ट होता है जिसमें आपकी कौन कौन सी ड्रग आती है, फ्ला फाइव फ्लोरोयूरासिल एंड साइटाराबिन, जिसको साइटोसिन अरेबिनोसाइड्स भी बोलते हैं। ओके, तो ये जो एंटी कैंसर ड्रग है उसका क्लासिफिकेशन तो काफ़ी बड़ा है, अभी और भी उसमें क्लास है, बस मैंने जो है इसमें आपको कौन सी रिवाइज कराई है, एंटी मेटाबोलाइट वाली रिवाइज कराई है। ओके, देखिए आपको ना क्लासिफिकेशन के लिए जो मैंने pharmacology की प्लेलिस्ट बनाई हुई है उसमें जैसे एंटी कैंसर ड्रग हो गया, एंटी फंगल फंगल ड्रग हो गया, उसमें ना आपको ना mcq के थ्रू ना बहुत ही अच्छे से टॉपिक रिवाइज कराया हुआ है, आप ना वो चेक करना, वीडियोस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो। ओके, क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, which one is a combination of anti cancer antibiotic. Okay, जो एंटी कैंसर जो पढ़ते हैं आप लोग एंटी कैंसर ड्रग, उसमें आपकी एक होती है एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स होती हैं। तो इसमें पूछना कौन सा पूछा कौन सा कॉम्बिनेशन जो एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स का है, तो इसके लिए इसके लिए आपको पता होना चाहिए कौन कौन से जो एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स होती है। ओके, देखिए अभी ऑप्शन देखिए एक बार, इसमें आपको दिया डॉक्सोरुबिसिन, तो डॉक्सोरुबिसिन आती है एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स में, डॉक्सो डॉक्सोरुबिसिन, डोनोरुबिसिन सब आती है, एंड ब्लियोमाइसिन भी आती है। नेक्स्ट में डॉक्सोरुबिसिन एंड स्ट्रिप्टोमाइसिन, स्ट्रिप्टोमाइसिन नहीं आती है, अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है तो है ना। नेक्स्ट ब्लियोमाइसिन और वैनकोमाइसिन, देखिए वैनकोमाइसिन भी नहीं आती, मिथोट्रिक्सेट एंड क्लोरमब्यूसिल। तो देखिए आपका आंसर क्या होगा, जो एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स जो हैं उसमें हमारी कौन कौन सी आ, कौन सी आती है, ऑप्शन ए हो जाएगा डॉक्सोरुबिसिन एंड ब्लियोमाइसिन जो होती है एंटी कैंसर एंटीबायोटिक का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। तो देखिए एक बार एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स आप लोग यहाँ पर रिवाइज कर लीजिए कौन कौन सी है। इसमें देखिए एक तो एक्टिनोमाइसिन डी होती है जिसको डैक्टिनोमाइसिन भी बोलते हैं, डॉक्सोरुबिसिन, डोनोरुबिसिन जिसको रुबिडोमाइसिन बोलते हैं, एक होता है मिटोजेंट्रोन, ब्लियोमाइसिन और मिटोमाइसिन सी। ये सब हमारी एंटी कैंसर एंटीबायोटिक्स हैं। ओके, क्वेश्चन नेक्स्ट है plant alkaloid used as anti cancer. ठीक है, देखिए क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है। अभी आप इसके ऑप्शंस देखिए एक बार, देखिए टैक्सेन्स, Vincristine, all of the above. तो इसका ऑप्शंस देख के ना आप कहेंगे कि मैम इसका तो all of the above tick कर देते हैं, है ना, ये सारे के सारे एंटी कैंसर दिए हुए हैं हमें तो, है ना। लेकिन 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 हमें पूछा है प्लांट एल्कलॉइड के बारे में पूछा है, एल्कलॉइड, एल्कलॉइड, ठीक है। तो एल्कलॉइड जो है वो आपके होते हैं विनका एल्कलॉइड जो होता है, विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन जो यूज होते हैं, ओके। तो आपका आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, विनक्रिस्टिन हो जाएगा। विनक्रिस्टिन जो है ये इंडोल एल्कलॉइड्स में आता है, तो ये एज एंटी कैंसर इसको यूज़ करते हैं। विनका जो होता है विनका से ऑब्टेन होता है, विनका जिसका सिनोनिम होता है पेरीविंकल, सिनोनिम होता है कैथरेंथस रोजियस विनका का सोर्स होता है, एपोसाइनेसी विनका की फैमिली होती है। इससे विनक्रिस्टिन और विनब्लास्टिन ऑब्टेन होता है, जो क्या होते हैं एंटी कैंसर ड्रग्स होती हैं, ओके। तो आपका आंसर इसका विनक्रिस्टिन हो जाएगा, ओके। और टैक्सेंस में देखिए पैक्लिटैक्सल, डोसीटैक्सल होते हैं, ओके। और जो इटोपोसाइड और टिनोपोसाइड्स भी ये एपिपाइडो एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन्स होते हैं, जिसमें आपका इटोपोसाइड आता है, है ना। तो इसका आंसर हो गया आपका विनक्रिस्टिन। नेक्स्ट है which one is the combination of alkylating agent, ठीक है। एंटी कैंसर ड्रग की क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। जो अल्काइलेटिंग एजेंट्स आप लोग पढ़ते हैं इनमें से कौन सी ड्रग है जो अल्काइलेटिंग एजेंट्स का कॉम्बिनेशन है। देखिए ऑप्शन देखिए आप इसके, मेलफ्लैन, सीसीएनयू, थायोटिपा, मिथोट्रिक्सेट। तो मिथोट्रिक्सेट तो हमने अभी पढ़ा है, ये एंटी मेटाबोलाइट में आता है, तो अल्काइलेटिंग एजेंट्स में नहीं आता, ऑप्शन काट देंगे। नेक्स्ट है डाकार्बाजीन, तो डाकार्बाजीन आता है ट्रायजीन्स में आता है, क्लोरम्ब्यूसिल भी आता है, साइक्लोफॉस्फेमाइड, थायोटिपा, तो ये सारे अल्काइलेटिंग एजेंट्स हैं। नेक्स्ट है थायोटिपा, सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन, तो सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन मैंने आपको बताया था, प्यूरिन जो एंटागनिस्ट होता है उसमें सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन, सिक्स थायोग्वानिन हमने देखा था ना अभी, है ना, मेलफ्लैन और क्वारमस्टिन ये भी सही है, तो इसमें ये आप सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन की वजह से ये ऑप्शन कट जाएगा। नेक्स्ट है procarbazine, cisplatin, L asparaginase and thiotepa, तो ये भी नहीं होगा। तो आपका जो एल्काइलेटिंग एजेंट्स का कॉम्बिनेशन है वो कौन सा हुआ, हमारा ऑप्शन जो है बी दिया हुआ है, dacarbazine, chlorambucil, cyclophosphamide and thiotepa, okay. सारे के सारे क्या अल्काइलेटिंग एजेंट्स हैं। एक बार हम अल्काइलेटिंग एजेंट्स को रिवाइज कर लेते हैं, जो एंटी कैंसर ड्रग में आप लोग पढ़ते हैं अल्काइलेटिंग एजेंट्स पढ़ते हैं उसको रिवाइज कर लीजिए। देखिए अल्काइलेटिंग एजेंट्स में आपके नाइट्रोजन मस्टर्ड्स आते हैं, जिसमें आपकी कौन कौन सी ड्रग्स आते हैं, mechlorethamine, mustine C L, cyclophosphamide, ifosfamide, chlorambucil and melphalan, ये सब आपकी है नाइट्रोजन मस्टर्ड्स होते हैं। इथाइलिन इमीन्स में थायोटिपा आता है, अल्काइल सल्फोनेट्स में ब्यूसल्फन आता है, फिर नाइट्रोसो यूरियाज में क्या आता है कार्मस्टिन और लोमस्टिन, ट्रायजीन्स में डाकार्बाजीन आता है, ओके। एक होता है डाकार्बाजीन, एक होता है एक देखिए एक तो है डाकार्बाजीन, ओके, और एक जो होता है आपका होता है प्रोकार्बाजीन, प्रोकार्बाजीन।
ठीक है, तो डाकार्बाजिन जो अल्काइलेटिंग एजेंट में आता है, प्रोकार्बाजिन जो मिसलेनियस जो एंटी कैंसर ड्रग पढ़ते हैं ना उसमें आपका प्रोकार्बाजिन आता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Van Ark test is use to identify. तो वान अर्क टेस्ट जिसमें वान अर्क रिएजेंट यूज होता है जो क्या होता है, पैराडाईमिथाइल पैराडाईमिथाइल अमीनो बेंजल्डिहाइड होता है वान अर्क रिएजेंट। ओके, तो ये होता है किसके लिए, ऑप्शन देखिए एफेड्रा, स्ट्राइकनिन, एर्गट, रुबार्ब। तो ये होता है किसके लिए, एर्गट के लिए होता है। ओके, एर्गट अल्कलॉइड जो होते हैं ये वान अर्क रिएजेंट्स के साथ ब्लू कलर देते हैं। ओके, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका, option C ergot. Okay, next है which one is second generation cephalosporin. Second generation cephalosporin में कौन सा आता है, ऑप्शन है सिफेरॉक्सिम एक्सिटिल, सिफपोडॉक्सिम प्रोक्सिटिल, सिफोटैक्सिम या सिफपिम। देखिए सिफपिम और सिफपिरोम जो होती है फोर्थ जनरेशन सिफेलोस्पोरिन में आती है। फोर्थ जनरेशन में हमें दो ही ड्रग याद करते हैं, हम एक तो सिफपिम में होती है और एक सिफपिरोम होती है। ठीक है, तो आप ये ऑप्शन डी तो काट देंगे क्योंकि तो फोर्थ जनरेशन में आती है। ओके, बाकी सिफरोक्सिम एक्सिटिल जो है ये आपका जो है ऑप्शन जो है इसका ए राइट हो जाएगा, सिफरोक्सिम एक्सिटिल जो है ये आपके सेकंड जनरेशन में आती है। बाकी जो इसमें सिर्फ पोडॉक्सिम प्रोक्सिटिल और सिफोटैक्सिम दिया है ये दोनों जो है जो आपकी है थर्ड जनरेशन सिफेलोस्पोरिन्स में आती है। ओके, तो ये दोनों जो है आपकी किसकी है, थर्ड जनरेशन की है, थर्ड जनरेशन सिफेलोस्पोरिन्स में आती है। ओके, एक बार और फर्स्ट जनरेशन में देखिए कौन कौन सी आती है। फर्स्ट जनरेशन में हमारी सारी सिफा वाली आती है। देखिए सिफालेक्सिन, सिफालोथिन, सिफाजोलिन, सिफाड्रोक्सिल, सिफाराड्रिन, इस इसको ना सिफाराड्रिन करके याद कर लीजिए। ठीक है, तो सारे सिफा वाले ड्रग्स होते हैं फर्स्ट जनरेशन में आते हैं। ओके, देखिए फर्स्ट जनरेशन याद हो जाएंगे आपको, फोर्थ जनरेशन में दो ही ड्रग याद करनी है ना, तो इस इस करके ना हमें अगर दो जनरेशन के भी याद है ना तो एलिमिनेशन मेथड से ना हमारे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमारा आंसर निकल के आ जाता है। ओके, नेक्स्ट, और इसमें ये लिखा हुआ है जो सिफोटैक्सिम और सिफपोडॉक्सिम प्रोक्सिल थर्ड जनरेशन में आती है, सिफपिन सिफपिरोम हमें पता ही है फोर्थ जनरेशन की ड्रग्स है ना। नेक्स्ट है आपका question, liver microsomal enzymes are stimulated by, मतलब कि एंजाइम इंड्यूसर कौन सा है इनमें से ये बताना है। देखिए सिमेटिडीन दिया हुआ है, फिनोबार्बिटोन, प्रोकेन या एड्रेनलिन। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.